तो आप को नमस्ते, प्रणाम, मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी शुरू करूं उससे पहले एक बड़ी अफसोसनाक खबर निकल के सामने आई है आजमगढ़ ज़िले से। दरअसल आजमगढ़ ज़िले की एक लड़की, अभी कल की बात है, पहुंच जाती है पुलिस स्टेशन और जाने के बाद अपने घर वालों के खिलाफ एक कंप्लेन दर्ज करवाती है। दरअसल लड़की ने अपने पूरे बयान में और अपने पूरे कंप्लेन में कहा कि कुछ साल पहले, यानी साल 2018-19 की ये बात है, जब उसके पिता और उसकी माँ के बीच झगड़ा होने लगा। अब झगड़ा होने लगा, झगड़ा जब हद से ज़्यादा बढ़ गया तो फिर दोनों ने तलाक लेने का फैसला किया। तलाक की नौबत आई तो जो माँ थी वो मायके चली गई। इधर जो पिता था उसकी जिद थी कि तुम्हें जाना है तो जाओ, लेकिन जो मेरी बेटी है वो मेरे पास रहेगी। माँ को भी लगा कि चलो ठीक है, हो सकता है कि बाप अपनी बेटी के बिना ना रह पा रहा हो, शादी ब्याह भी करना है तो मैं कहाँ लेके जाऊँगी, यही कर देंगे। इसी उम्मीद के साथ जो माँ थी अपनी बेटी को वहाँ छोड़ती है। छोड़ने के बाद मायके चली जाती है। लेकिन अब यहाँ पे चीज़ें बदल चुकी थी। दरअसल कुछ दिनों बाद बाप अपनी ही बेटी के साथ पहले तो कुछ दवाएं वगैरह खिला के ताकि लड़की जान ना पाए, और लड़की की उम्र भी ज़्यादा नहीं थी, तेरह चौदह साल उम्र थी, तो शुरुआत में दवा वगैरह खिला के वो उसके साथ गलत काम करने लगा। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरा और लड़की थोड़ी सी समझदार हुई, साल छः महीने गुजरे और लगातार ये सिलसिला होने लगा, तो फिर उसने नोटिस किया कि कई बार ऐसा होता है कि जो मेरे पिता हैं वो कुछ खिला देते हैं, उसके बाद मैं बेहोश हो जाती हूँ, फिर जब होश में आती हूँ तो शरीर में दर्द होता है। तो ये चीज़ें जब उसके जहन में आने लगी तो उसने फिर गौर करना चालू किया, और जब गौर किया तो उसे पता चला कि उसका बाप उसके साथ हैवानियत करता है। अब जब ये चीज़ उस लड़की को एहसास हुआ, भाग के बेचारी गांव में जाती है। गांव के जितने सम्मानित लोग थे उनसे कहती है कि मेरा बाप मेरे साथ ऐसा कर रहा। अब गांव के सारे लोग आते हैं, वो भी परेशान हो जाते हैं कि ये क्या मामला है हमारे गांव का। आने के बाद उस लड़की के पिता के पास जाते हैं, उसको बुरी तरीके से मारते पीटते हैं। साथ ही उस लड़की से कहते हैं कि अगर आज के बाद ये आदमी कभी तुम्हें छुए तो हम लोगों को बस बता देना, उसके बाद इसकी खैर नहीं। अब ये चीज़ हुई, बाप भी डर जाता है। डरने के बाद फिर अब अपनी बेटी को शायद उस हिसाब से वो छू नहीं पा रहा था, तो फिर कुछ दिन बाद उस लड़की की शादी कर देता है। अब शादी हुई, गांव वाले भी खुश कि चलो लड़की के ऊपर से एक ग्रह कट गई। लेकिन असली ग्रह तो यहाँ से शुरू हुई थी। दरअसल बाप ने शादी नहीं की थी, बल्कि अपनी लड़की को बेच दिया था। और जो आदमी पति बन के उस लड़की को लेके गया था, उस लड़की से प्रोस्टिट्यूशन यानी धंधा करवाने लगता है। उसके बाद जैसे तैसे करके वो लड़की वहाँ से बचती है। क्या कुछ होता है, ये तमाम कहानी मैंने आपको अपने दूसरे चैनल पे सुनाई है, तो आप लोग वहाँ पे जाके ज़रूर सुनिएगा और उस कहानी को शेयर भी कीजिएगा, ताकि हमारे देश में, हमारे समाज में जो कुछ हो रहा लोगों तक पहुँचे, ताकि न जाने कितने ऐसे घर हैं जहाँ पे लड़कियों के साथ ये काम अब हो रहा है, तो उनको एक हौसला मिले, उनको एक हिम्मत मिले, उन्हें ये पता चले कि हम लोग उनके साथ खड़े हैं। बस वो लोग आगे आएँ और आगे आके बोलें बस।
तो इस कहानी को आप लोग ज़रूर सुनिएगा। मैंने प्रखर ठाकुर मेरा दूसरा चैनल है। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं। और आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिस कहानी में आपको जितनी गुस्सा कातिल और बाकी लोगों पे आएगा, उतनी ही ज़्यादा खुशी और उतनी ही ज़्यादा फ़ख्र की बात आप पुलिस वालों के ऊपर महसूस करेंगे कि पुलिस वालों के पास पूरा ऑप्शन था, कोई मजबूरी नहीं थी, चाहते तो केस को छोड़ देते हैं, लेकिन उन्होंने फिर भी केस को सुलझाया और इतनी जहन दिमागिता के साथ सुलझाया कि शायद ऐसी मिसालें बहुत कम देखने को मिलती हैं। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है 29 नवंबर साल 2022, यानी आज से ठीक एक साल पहले की बात है। देहरादून में एक बेहद फेमस पिकनिक स्पॉट जिसका नाम है gucchupani, और इसी gucchupani पे 29 तारीख को सुबह सुबह एक डेड बॉडी मिलती है। अब आसपास के लोगों ने जैसे डेड बॉडी देखी, फ़ौरन पुलिस को फ़ोन किया। पुलिस भी भागी भागी पहुंची। पहुंचने के बाद पुलिस वाले देखते हैं कि बॉडी के पास पूरी तरीके से शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं और किसी ने बॉडी के सर को बुरी तरीके से कुचला है और आदमी की जो मौत हुई है वो कुचल के मरने की वजह से हुई है। शरीर देखने के बाद, बाकी डेड लॉ देखने के बाद ये भी लग रहा था कि उम्र ज़्यादा नहीं। पुलिस वाले भी चीज़ देखते हैं, देखने के बाद फ़ौरन बॉडी को कब्जे में लेते हैं। <clears throat> बॉडी को बाकायदा चेक करते हैं कि पहले तो यही पता लगाना था कि मरने वाला कौन है। तो जब बॉडी को चेक करते हैं तो बॉडी के पास से कुछ कागज़ और कुछ डॉक्यूमेंट मिलते हैं जिससे उस मरने वाले शख्स की पहचान हो जाती है। अब इधर मरने वाले शख्स की पहचान हुई, उसका आधार कार्ड मिला। पुलिस वाले इधर बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजते हैं। पोस्टमार्टम के लिए भेजने के बाद इधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट का इंतज़ार होता है। इधर पुलिस वाले परिवार वालों से कांटेक्ट करते हैं। परिवार में उसकी बीवी थी, तो बच्चे थे। बच्चों की जो उम्र थी वो भी एक बेटी थी उसकी उम्र 7 साल, एक जो बेटा था उसकी उम्र 5 साल, यानी जो बाप था उसका साया बेचारियों को ऊपर से इतनी कच्ची सी उम्र में उठ गया था। बहरहाल पुलिस वाले जाते हैं। जाने के बाद जो मरने वाला शख्स था जिसका नाम था मोहसिन, उसकी बीवी यानी शिवा को बताते हैं कि आपके शौहर का किसी ने कत्ल कर दिया है। अब ये चीज़ जब बीवी सुनती है, सुनने के बाद पहले तो गश खा के गिर जाती है, क्योंकि उसकी ज़िंदगी का इकलौता सहारा जो उसका शौहर था वो इस दुनिया में नहीं था। फ़ौरन रोने लगती है, चिल्लाने लगती है। पुलिस वाले जैसे तैसे करके हिम्मत देते हैं। फिर कहते हैं कि मैम आपको थाने चलना होगा, आपको कंप्लेन दर्ज करवानी होगी, अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा करना होगा। तब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी आ जाती है। जो बॉडी थी बीवी के हवाले कर दी जाती है। जैसे तैसे करके आसपास के लोगों की मदद से जो मरने वाला शख्स मोहसिन था उसकी बॉडी का अंतिम संस्कार हो जाता है। इधर पुलिस वाले जांच पड़ताल में जुटते हैं। सबसे पहले बीबी से पूछताछ होती है कि क्या किसी पे डाउट है। बीबी कहती है कि नहीं, मेरे पति की तो किसी से कोई दुश्मनी ही नहीं थी। मेरा पति बेचारा सीधा साधा आदमी बस रिक्शा चला के काम करता, उसी से जो कुछ पैसे मिलते उससे अपना खर्च चलाता, हम लोगों का खर्च चलाता, दो छोटे छोटे बच्चे थे उनकी ज़िंदगी को आगे बढ़ाता। अब उसकी किसी से क्या दुश्मनी होगी साहब? दुश्मनी और ये सारी चीज़ें अमीरों का खेल है, हम गरीब लोग हैं, दुश्मनी पालने का भी टाइम नहीं है। अब बीबी ने जब ये तमाम चीज़ें बोली तो फिर पुलिस वालों को लगा कि शायद बीबी को कुछ पता ही नहीं है, अब क्या करें। पुलिस वालों ने आसपास के लोगों से पूछताछ शुरू की कि क्या इस मरने वाले शख्स की किसी से कोई दुश्मनी है। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले पता करते हैं तो आसपास के सारे लोग कहते हैं नहीं। इतनी ही देर में जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में दो चीज़ें निकल के सामने आई। पहला कि मरने वाले की जो हत्या हुई है और जिस वजह से इसकी मौत हुई है मोहसिन से, वो पत्थर से कुचलना था, यानी किसी भारी चीज़ से इसके सर पे वार किया गया है। और दूसरी चीज़ जो निकल के सामने आई कि मरने से ठीक पहले मोहसिन ने शराब पी थी, यानी इसकी जो हत्या हुई, इसका जो कत्ल हुआ है वो शराब के नशे में हुआ है। अब ये दो चीज़ जब निकल के सामने आई तो पुलिस वालों की आंखें भी चौंधी आ गई, क्योंकि एक आदमी अगर शराब के नशे में है और उसका कत्ल हुआ है तो शराबी आदमी के कत्ल की कई वजहें हो सकती हैं। पहला कि वो किसी के साथ बैठ के पी रहा हो, वहाँ पे दोनों पिए हों, पीने के बाद दोनों के बीच किसी बात को लेकर बहस हो गई हो, अब जब बहस हो गई हो तो वहीं पे कत्ल हो गया, गुस्से में किसी ने भी कत्ल कर दिया हो। दूसरा कि शराब पी के जा रहा हो, किसी को इसने कुछ कहा हो, सामने से लड़ाई झगड़ा हो गया हो, उसने कत्ल कर दिया हो। तीसरा और सबसे खतरनाक कि हो सकता है कि किसी के जहन में कत्ल करने का प्लान पहले से रहा हो, इसलिए पहले उसने शराब पिलाई और फिर कत्ल कर दिया हो। यानी अब शराब के मामले में तो कत्ल की कई वजहें निकल के सामने आ गई। बहरहाल पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहते हैं, छानबीन करते रहते हैं, लेकिन ना तो कहीं से कोई सबूत मिला, ना ही कहीं से कोई सुराग मिला। पुलिस वाले कभी क्राइम सीन पे जाते, कभी कहीं और जाते। और ऐसे ही जब क्राइम सीन पे पुलिस वाले जा रहे थे तो क्राइम सीन पे तो नहीं, लेकिन थोड़ी दूर पे अचानक से एक दुकान पे पुलिस वालों की नज़रें जाके टिक जाती हैं। दरअसल उस दुकान पे एक कैमरा लगा हुआ था। अब पुलिस वालों ने जैसे ही कैमरा देखा, एकदम से खुश, फ़ौरन जाते हैं, कैमरे को खंगालते हैं। और जैसे ही कैमरे को खंगालते हैं तो कैमरे में ये जो मोहसिन था कुछ लोगों के साथ कैद हो जाता है। ये चीज़ पुलिस वाले देखते हैं, देखने के बाद एकदम खुश, फ़ौरन उस कैमरे की फ़ोटोज़ को बाहर निकालते हैं। बाहर निकालने के बाद अब परिवार वालों से पूछताछ कि ये जो दो लोग हैं ये कौन है। इस पे बीबी फिर इनकार कर देती, कहती नहीं साहब मैं नहीं जानती।
इसके बाद पुलिस वाले और कैमरे खंगालते हैं, कड़ी दर कड़ी जोड़ते रहते हैं कि ये जिस गाड़ी से लोग आ रहे हैं वो गाड़ी कहाँ कहाँ से निकली है, उसके बाद ये लोग कहाँ कहाँ से आए। तमाम कैमरे खंगालते हैं और इतनी देर में जो मोहसिन थी उसकी कॉल डिटेल को भी लगा देते हैं सर्विलांस पे। तो जब कॉल डिटेल और ये तमाम चीज़ें निकल के सामने आई तो फिर ये जो तार था ये घूम के पहुंच जाता है उत्तर प्रदेश के बागपत में। उत्तर प्रदेश के बागपत में जब तार पहुंचा तो पुलिस वालों ने वहाँ रेड की। वहाँ पे एक शख्स की गिरफ्तारी हुई जिसका नाम था रईस। और गिरफ्तारी होने के बाद जब पुलिस वाले इसको लाते हैं, लाने के बाद जब इससे पूछताछ करते हैं कि तुम कौन हो, तुमने क्यों मारा, इस शख्स से तुम्हारी क्या दुश्मनी है, तो जब इससे पूछताछ हुई तो इसने कहा साहब ना तो मैं इसको जानता हूँ और ना ही मेरी कोई दुश्मनी है, मुझे तो पैसे मिले थे मारने को। पुलिस वालों ने पूछा कितना, तो इस पर वो आदमी बताता है, कहता है कि साहब दो लाख रुपए। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले सुनते हैं, सुनने के बाद एक तरह से सन्न हो जाते हैं कि एक मामूली रिक्शा सवार को, एक रिक्शा चालक को मारने के लिए दो लाख रुपए कौन दे देगा, और ऐसी कौन सी वजह आ गई कि एक रिक्शे वाले को मारने के लिए दो लाख रुपए की सुपारी देनी पड़ी। पुलिस वाले फ़ौरन उस शूटर को या फिर उस हत्यारे को बैठाते हैं। बैठाने के बाद पूछते हैं कि क्या मामला था, पूरा खुल के बताओ और किसने दिया था। तो यहीं से एक दूसरा नाम निकल के सामने आता है जिसे सुनने के बाद सारे लोगों के चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाती हैं। दरअसल ये नाम किसी और का नहीं, मरने वाले मोहसिन की बीवी सीबा का ही था। अब जैसे ही सीबा का नाम निकल के सामने आया, पुलिस वालों ने आनन फानन में सीबा को गिरफ्तार किया और गिरफ्तार करने के बाद जब पूछताछ हुई तो फिर पूरी कहानी निकल के सामने आई और एक ऐसी कहानी निकल के सामने आई जिसकी कल्पना शायद किसी ने भी नहीं की थी। दरअसल जब सीबा को गिरफ्तार किया जाता है और सीबा से पूछताछ होती है तो फिर सीबा बताती है कि मोहसिन और उसकी शादी आठ साल पहले हुई थी, यानी 2022 में कत्ल हुआ है, तो आठ साल अगर आप जोड़ें तो दो इधर घटा दीजिए तो 2020 और छः उधर, यानी 2014 में मोहसिन और सीबा की शादी हुई थी। शादी होने के बाद दोनों की शादीशुदा ज़िंदगी आगे बढ़ी, दोनों के दो बच्चे हो गए। बच्चे होने के बाद अब कहते हैं कि अगर किसी के बीच औलाद वजूद में आए तो दोनों के बीच नज़दीकियां बढ़ती हैं, लेकिन यहाँ पे ये चीज़ें नहीं थी। दोनों के बीच जब आध औलाद वजूद में आती है तो दोनों के बीच तकरार होने लगती है। अब आए दिन मोहसिन सीबा से लड़ता, उसको डांटता, उसको फटकारता, कभी कभार कैरेक्टर को लेके भी शक करता। और जब अपने पति से ही लगातार उसको इस तरह का व्यवहार मिला, लगातार पति मारता रहता है, पीटता रहता है, लगातार बुरा बर्ताव करता रहता है, तो फिर सीबा भी अब अलग अलग लोगों से दोस्ती करने लगी। उसे भी कोई चाहिए था कि वो अपना दुख किसी से शेयर करे, किसी से अपना दुख जाहिर करे। किसी से बात होती, किसी से दोस्ती हो जाती, किसी से संबंध हो जाता। कुछ दिनों तक वो संबंध चलता, लेकिन वो भी उसके हिसाब से नहीं होता, तो वहाँ भी सीबा उसे छोड़ देती।
ऐसे ही नए नए लोगों से उसकी दोस्ती होती रही, नए नए लोगों से बातचीत होती रही। इसी दौरान जो मोहसिन था वो भी लगातार मारता रहा, पीटता रहा, अपनी ही बीवी को टॉर्चर करता रहा और ये सिलसिला लगातार चलता रहा, वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। और इसी दौरान इसकी ज़िंदगी में एक और लड़का आता है जिसका नाम था साबिर, और साबिर इसके जस्ट पड़ोस में रहता था। अब 26-27 साल शिवा की उम्र और सेम वही उम्र साबिर की भी। दोनों एक दूसरे को देखते हैं, देखने के बाद एक दूसरे को पसंद करते हैं, पसंद करने के बाद अब दोनों ही एक दूसरे को प्यार करने लगते हैं। और शायद जिस चीज़ की तलाश शिवा को थी वो चीज़ उसे साबिर से मिलने लगी। अब लगातार साबिर उसको हर खुशी देता जो शायद उसे ना मोहसिन से मिली ना बाकी किसी और लड़के से मिली। इसलिए जो शिवा थी अब साबिर के प्यार में एकदम पागल हो चुकी थी। लगातार उससे बात करती, उससे मिलने जाती, उसे अपने घर पे बुलाती, जब जब मौका मिलता उससे बात करती। और इसी दौरान इन तमाम चीज़ों की भनक मोहसिन को भी लग जाती है। अब मोहसिन को भनक लगी। मोहसिन ये चीज़ जब जानता है, जानने के बाद गुस्सा कर जाता है। गुस्से में आने के बाद अपनी बीवी को और मारता है, पीटता है। इधर साबिर से भी झगड़ा करता है, कहता है कि आज के बाद तुम मेरे घर के पास दिखाई मत देना। <clears throat> अब ये तमाम चीज़ें जब मोहसिन करने लगा और इन दोनों को अब लगने लगा कि शायद जब तक मोहसिन रहेगा हम दोनों एक नहीं हो पाएंगे। शिवा भी प्यार में पागल थी, इधर साबिर भी प्यार में पागल था। दोनों अब करें क्या? तो दोनों के जहन में आया कि काम करते हैं, इसको मार ही डालते हैं। अगर ये जिंदा रहेगा तो लगातार परेशान करेगा, लगातार मारेगा, पीटेगा, टॉर्चर करेगा। इससे अच्छा इसको मार देते हैं, मारने के बाद हम दोनों एक दूसरे के साथ रहेंगे, किसी को क्या खबर लगेगी कि मेरे पति का किसी ने कत्ल कर दिया। अब इन्होंने जब ये प्लान किया तो फिर जहन में आया कि मारे कैसे। तो फिर मारने के लिए भी इन्होंने सोचना शुरू किया। दिमाग में आया कि अगर खुद मारेंगे तो हो सकता है फंस जाए, इसलिए मारने के लिए किसी बाहरी को बुलाना पड़ेगा। तो फिर किसे? तो फिर मोहसिन को मारने के लिए सीबा और साबिर ने प्लान बनाया, एक दूसरे लड़के को और शामिल किया और फिर इन लोगों ने सुपारी किलर खोजना शुरू किया। देहरादून से ये तलाश शुरू हुई, तलाश आगे बढ़ी, बढ़ते बढ़ते उत्तर प्रदेश के बागपत में आके ये तलाश खत्म हुई और ये तलाश जाके रुकती है शाहरुख, रवि और एक और शूटर के पास। तीनों से बातचीत होती है, पूरा मामला समझाया जाता है कि एक कत्ल करना है। तीनों कहते हैं ठीक है, काम हो जाएगा, बस दो लाख रुपए दे देना। ये लोग भी मान जाते हैं। मानने के बाद पूरा प्लान बन गया, बस अमली जामा पहनाना बाकी था। अब पैसे एडवांस में जितने देने थे वो भी दे दिए गए। अब शूटर वहाँ से चलते हैं। उत्तर प्रदेश से चलने के बाद वो लोग देहरादून पहुँचते हैं। देहरादून पहुँचने के बाद फिर इनके अड्डे पे आते हैं। अड्डे पे आने के बाद 28 तारीख को सीबा और साबिर दोनों मिलके मोहसिन की पहचान करवाते हैं और दिखाते हैं कि यही है और इसको मारना है। शूटर और कातिल जो भी कहें आप, ये लोग कहते हैं कि ठीक है आप लोग जाइए, अब यहाँ से हमारा काम है। इसके बाद ये लोग अब जाल बुनना शुरू करते हैं। सुबह से ही लगातार अलग अलग भेष में, यानी जो भी शूटर आए थे तीनों अलग अलग कपड़ों में अब मोहसिन से मिलना चालू करते हैं। कभी कहीं जाने के लिए रिक्शा बुक करते हैं, कभी कहीं और चलने के लिए कहते हैं। लगातार दिन भर उसके साथ घूमते रहते हैं। कभी शाहरुख आता तो रवि जाता, कभी रवि आता तो शाहरुख जाता। और ये सिलसिला जब लगातार चलता रहा तो पूरे 24 घंटे के अंदर जो मोहसिन था उसका इन तीनों शूटरों से एक तरह से दोस्ती हो जाती है। दोनों के साथ, तीनों के साथ एकदम कंफर्टेबल। फिर ये पूछा जाने लगा कि आपकी शौक़ क्या है, आपकी हॉबीज़ क्या है। रिक्शे पे ये लोग घूम रहे हैं। घूमने के दौरान अब ये लोग बता रहे हैं कि मुझे शराब का शौक़ है, चिकन का शौक़ है। अच्छा, इत्तेफाक से इन तमाम चीज़ों का जो शौक़ है वो मोहसिन भी रखता है। अब ये लोग उत्तर प्रदेश से आए थे, ये लोग बताते भी हैं। तो मोहसिन कहता है कि एक काम कीजिए, आप मेरा नंबर ले लीजिए और आपको यहाँ अगर कहीं घूमना हो तो मुझे फ़ोन कीजिएगा, और मौका मिले तो कभी बैठ के जाम से जाम टकराते हैं। कायदे से अब शूटरों का भी यही प्लान था। नंबर दे दिया, सारी चीज़ें फिक्स हो गई। सारी चीज़ें फिक्स होने के बाद जगह, तारीख, डेट, तमाम चीज़ें जब मुकर्रर की गई तो फिर इन लोगों ने फ़ोन किया। फ़ोन करने के बाद मोहसिन को कहते हैं कि आओ बैठ के ड्रिंक करते हैं, तुमने कहा भी था और मौका भी है। अब शराब का न्योता मिलना, मोहसिन एकदम खुश। खुश होने के बाद अब फ़ोन आता है, ये लोग जाते हैं, मोहसिन भी आता है। उसके बाद एक सुनसान जगह पे बैठ के ये सारे लोग शराब पीते हैं। पीने के बाद ये लोग कम पीते हैं, मोहसिन को ज़्यादा पिलाते हैं। मोहसिन अब शराब के नशे में जब एकदम धुत हो जाता है तो वहीं से पत्थर उठाते हैं और उसी पत्थर से कुचल कुचल के मोहसिन का कत्ल करते हैं। और कत्ल करने के बाद लाश को वहाँ छोड़ के ये तीनों शूटर, ये तीनों किलर जो भी आए थे, अलग-अलग जगहों से होते हुए चले जाते हैं अपने अपने घर पे। अब ये तमाम बयान जब पुलिस वालों के सामने ये लोग सुनते हैं, फ़ौरन अब दोनों शूटरों की और तलाश शुरू होती है। इधर जो दोनों शूटर थे अब तक वो फरार, अब उनकी तलाश जारी है। इधर जो एक दोस्त था जिसने सारी मदद की थी वो भी फरार। अब पुलिस वाले उनके नंबर को सर्विलांस पे लगाते हैं, उनकी लोकेशन खंगालते हैं। कड़ी मशक्क़त, कड़ी मेहनत, अलग-अलग जगहों पे उत्तर प्रदेश से लेके देहरादून के अलग-अलग स्टेशनों पे, अलग-अलग बस स्टैंड पे इन सब की फ़ोटो वायरल की जाती है। और अंत में दो चार दिन की और मेहनत लगती है और फाइनली दोनों शूटर और ये जो तीसरा दोस्त था, ये सारे लोग गिरफ्तार होते हैं। गिरफ्तार होने के बाद अब इन सारे लोगों से जब पूछताछ होती है तो इन तमाम लोगों ने फिर से वही कहानी सुनाई। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी और मुझे कहीं जाना है तो कहानी को यहीं कंक्लूड करूँगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ, लेकिन अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके अपना प्यार दीजिएगा। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ, तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।